PunToon Kids.
Gattu chinki और आइसक्रीम।
ये हम पास हो गए। ये ये
मेरे होशियार बच्चे, बहुत खूब।
मम्मी, हम दोनों फर्स्ट आए।
बहुत मेहनत की मेरे बच्चों ने, दिन रात पढ़ाई की और एग्जाम दिए।
गट्टू और चिंकी स्कूल में फर्स्ट आए थे और इसी के साथ गर्मियों की छुट्टियां शुरू हो चुकी थी।
अब पढ़ाई बढ़ाई सब बंद, अब शुरू छुट्टियां। अब हम जाएंगे नाना नानी के घर।
अरे लेकिन उसके लिए तो अभी बहुत वक्त है, तब तक तुम यहीं खेलो।
तो फिर अभी हम चले ग्राउंड में। Bye bye.
Gattu और चिंकी ने बैग फेंका और वो दौड़ पड़े ग्राउंड की तरफ।
ये छुट्टियां शुरू हो गई। बताओ क्या खेलें? चलो हम लोग खेलेंगे अभी छुपन छुपाई।
हम सब लोग छुपेंगे और गट्टू हमें ढूंढेगा।
नहीं नहीं, हमेशा मैं ही क्यों? यार गट्टू जाना, हम लोग छुपते हैं ना, तो गिनती कर। अच्छा ठीक है, मैं तो अभी झट से सबको पकड़ लूंगा, जाओ भागो। एक दो तीन, मैं आ रहा हूँ।
सारे बच्चे खेलने में दंग हो गए, उन्हें किसी भी चीज का ध्यान ही नहीं रहा। लेकिन धीरे धीरे सभी के गले सूखने लगे थे और उनके पसीने छूट गए थे, मानो अभी अभी नहा के आए हो।
हाय राम, ये गर्मी।
अरे यार बहुत गर्मी है।
आज सूरज देवता कुछ ज्यादा ही गुस्से में लग रहे हैं।
मुझे बहुत प्यास लगी है।
हाँ, मुझे भी कुछ ठंडा खाना या पीने का मन कर रहा है। चलो हम लोग नींबू शरबत पीते हैं। अरे लेकिन हमेशा वाले नींबू शरबत के चाचा दिखाई नहीं दे रहे।
तभी सामने से आइसक्रीम वाले चाचा आते हुए नजर आए।
अरे वो देखो, सामने से आइसक्रीम वाले चाचा आ रहे हैं। चलो हम लोग आइसक्रीम खाते हैं।
चलो चलो बच्चों, जल्दी आओ और जल्दी जल्दी आइसक्रीम खाओ।
मुझे स्ट्रॉबेरी फ्लेवर चाहिए। मुझे मैंगो आइसक्रीम दो। मुझे कैडबरी चॉकलेट वाला कैंडी।
अरे हाँ हाँ बच्चों, सबको मिलेगा सबको मिलेगा, रुको रुको।
सभी बच्चों ने बहुत शान से आइसक्रीम खाई। तेज धूप में बच्चों को शांति मिली। खेलते खेलते शाम कब हुई पता ही नहीं चला। सब बच्चे घर लौट आए। गट्टू और चिंकी बहुत थक गए थे।
अरे बच्चों, छुट्टियां लग गई इसका मतलब ये नहीं कि तुम दिन भर खेलो कूदो, थोड़ी बहुत पढ़ाई भी कर लो।
अभी मैं तुम लोगों को ड्राइंग और डांस क्लास में लगवा देता हूँ ताकि तुम दिन भर धूप में ना निकलो।
नहीं, हमें क्लासेस नहीं जाना, हमें तो दिन भर खेलना है।
बाहर धूप देखी कितनी है, बीमार हो जाओगे।
धूप के कारण डिहाइड्रेशन होता है। अरे ज्यादा से ज्यादा पानी तो पिया करो।
पता है, आज हम सबके गले खेलते खेलते सूख गए थे, तो हमने आइसक्रीम खाई।
हे राम, बच्चों के स्कूल शुरू थे तो वही अच्छा था, अब छुट्टियां लगी नहीं तो बाहर का खाना शुरू, ये बीमार होकर ही रहेंगे।
<laughs> अरे जाने दो, बच्चे हैं, कभी कभार आइसक्रीम खा लिया तो क्या हुआ। इसी तरह दिन बीतते गए। Gattu chinki और सारे बच्चे दिन भर अब रोज आइसक्रीम खाने लगे थे। हर रोज आइसक्रीम खाने के चलते राजू बीमार हो गया था।
चिंकी जल्दी से टीवी लगाना, मुझे बहुत बोर हो रहा है।
अरे रुको रुको, मुझे न्यूज़ चैनल देखना है।
नहीं पापा, हमें हमें हमारे कार्टून देखना है, रुको ना।
चिंकी ने झट से रिमोट खींचते हुए टीवी चालू कर दिया और टीवी पर आइसक्रीम का ऐड लगा हुआ था। मस्त मस्त कैडबरी आइसक्रीम खाओ और ठंडा ठंडा मजा पाओ।
पापा मुझे भी आइसक्रीम खाने का मन कर रहा है। नहीं पापा रुको, आइसक्रीम खाने की वजह से राजू बीमार हो गया था, इसीलिए चिंकी जिद मत करो। लेकिन कभी कभार आइसक्रीम खाने से बीमार नहीं होते। चलना, तुझे भी मन नहीं करता क्या? मन तो मेरा भी करता है, लेकिन मुझे बीमार नहीं होना। ये तो सही बात कही तूने, अब क्या करें?
तभी मम्मी बाजार से सामान लेते हुए घर आती है। उन्होंने इन सब की बातें सुन ली थी। उन्होंने कहा,
हाय राम, मेरे सयाने बच्चे कितने समझदार हो गए हैं।
अरे देखो सौभाग्यवती, कभी कभार आइसक्रीम खाने से कोई बीमार थोड़ी होता है। आज के दिन खाने देते हैं ना। वैसे हमारे बच्चे तो समझदार है, रोज रोज थोड़ी ना आइसक्रीम खाएंगे।
हाँ, एक दिन आइसक्रीम खाने से तो कोई बीमार नहीं होगा, लेकिन गंदे पानी की आइसक्रीम खाने से ज़रूर बीमार हो जाओगे।
तो अब क्या करें?
आइडिया, मैं कुछ फ्रूट्स लाई हूँ और घर पर मैंगो भी है। चलो हम सब लोग मिलकर आइसक्रीम बनाते हैं।
मम्मा, क्या घर पर भी आइसक्रीम बन सकती है?
अगर तुम्हारी मम्मा हो साथ तो चिंता की क्या बात।
सभी लोग हंस पड़े और किचन की तरफ गए। गट्टू और चिंकी तो बहुत ही एक्साइटेड थे क्योंकि आज उन्हें आइसक्रीम जो खाने मिलने वाली थी। पापा भी बहुत एक्साइटेड थे।
चिंकी के पापा, मैं स्ट्रॉबेरीज लाई हूँ, उसे छोटा छोटा काटना, तब तक मैं आम काटती हूँ।
लेकिन मुझे तो चॉकलेट फ्लेवर चाहिए।
अच्छा तो एक काम करो, बाजार से दो चॉकलेट लेकर आओ।
और इसी तरह सभी लोग मिलकर आइसक्रीम बनाने में जुट जाते हैं। जैसे बैटर बन जाता है, मम्मी उसे फ्रीज में रख देती है।
अब हम आज रात का वेट करेंगे और कल दोपहर तक हमें मस्त ठंडी ठंडी आइसक्रीम मिलेगी।
इतना वक्त? अरे बाबा, इतनी मेहनत की, अब उसके आगे भी और इंतजार।
बेटा, मेहनत का फल मीठा होता है। चिंकी ने फ्रीज का दरवाजा खोला।
मम्मी, अभी भी आइसक्रीम नहीं बनी है? ये तो अभी भी पानी पानी ही है।
जितनी बार फ्रिज खोलोगे उतना ज़्यादा वक्त लगेगा तुम्हें आइसक्रीम मिलने में। बंद कर दो दरवाज़ा। थोड़ा इंतज़ार करना सीखो। अगर जीवन में कुछ अच्छा चाहते हो तो इंतज़ार करना ज़रूरी है।
गट्टू और चिंकी दिन भर दरवाजा खोलते और फिर बंद करते। वो आइसक्रीम जमने का इंतजार कर रहे थे। वो दोनों भी बहुत एक्साइटेड थे। फाइनली दूसरे दिन सुबह तक उनकी आइसक्रीम जम गई।
याहू, हमारी आइसक्रीम बन गई। चलो अभी हम राजू, पिंकी, राधा सभी को बुलाते हैं और उन्हें भी आइसक्रीम खिलाते हैं। हाँ हाँ, और अब हमारा बाहर का आइसक्रीम खाना बंद। अभी हम घर पर ही फलों की आइसक्रीम बनाकर खाएंगे, फिर हम बीमार भी नहीं होंगे।
और इसी तरह गट्टू और चिंकी ने मम्मी की मदद से बहुत समझदारी से काम लेते हुए गर्मी के ऊपर हेल्दी सॉल्यूशन ढूंढ ही लिया।
अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें।